तो आज हम बात करेंगे कि प्रायोरिटाइज कैसे करना है इंपॉर्टेंट यूनिट्स को। जैसे कि एनिमल किंगडम है, प्लांट किंगडम है, तो अलग-अलग यूनिट्स का अलग-अलग वेटेज होता है ना। जैसे ऐसे थोड़ी होता है कि सिर्फ फॉर एग्जांपल अगर हम प्लांट पैथोलॉजी पढ़ रहे हैं या फिर एनिमल किंगडम, तो दोनों में ही, अ, लेट से 15 से 20 दिन दे दिए। क्यों? क्योंकि दोनों का वेटेज अलग-अलग है और दोनों को उसी के हिसाब से टाइम देना होता है। तो वही हम देख लेते हैं कि प्रायोरिटाइज कैसे करते हैं, क्योंकि जब आप पी वाई क्यू ध्यान से देखोगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स क्वेश्चंस लगाते वक्त ध्यान से देखोगे, कुछ ऐसे यूनिट्स है जैसे कि एनिमल किंगडम, इसका सबसे ज़्यादा वेटेज था, मतलब अपने आप में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस इसी के मिले थे। तो ऐसे ही हम बिल्कुल, अ, ऑर्डरली तरीके से देखेंगे कि कैसे 1 2 3 4 तरीके से देखेंगे कि कैसे ऑर्डर के हिसाब से, ठीक। तो डिक्रीजिंग ऑर्डर में एनिमल किंगडम सबसे पहले पढ़ना है और इन डेप्थ जाके पढ़ना है। जैसे कि आप देखोगे कि जब मलेरिया वगैरह पढ़ रहे होते हैं तो वहाँ पे मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। किसी का क्लास क्या है, हम्म, किसी की वो किंगडम फाइलम वाला जो रहता है ना हर टॉपिक में, वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो एनिमल किंगडम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और स्टार्ट से लास्ट तक, मतलब कि पोरीफेरा से लेके इकाइनोडर्मेटा तक पूरा डिटेल में पढ़ना होगा। और यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है जो एग्जाम्पल्स होते हैं, वो वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो पहले ये ख़त्म करना पड़ेगा फर्स्ट, और उसके बाद जैसे ये तो ऐसे लिख दिया टॉपिक है क्योंकि यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आए थे, स्पेशली लाइकेन से 3 से 4 कहीं कहीं और कहीं कहीं तो सिर्फ एक, अ, मतलब दो तो मिनिमम है, दो मिनिमम है हर पेपर में ये देखने मिला। तो पता नहीं क्यों ये टॉपिक ऐसे दो टॉपिक्स थे जिनसे हर बार क्वेश्चंस आते ही आते हैं। मतलब कि अगर आप एग्जाम्स में जा रहे हैं T G T, P G T, G I C, इन सब टीचिंग एग्जाम्स में स्पेशली, तो इन दो टॉपिक्स को आप बिल्कुल ही इग्नोर नहीं कर सकते, इन डेप्थ पढ़ के जाना पड़ेगा। फिर आता है प्लांट किंगडम, तो वही है कि एल्गी से लेके जिम्नोस्पर्म तक एकदम डिटेल में, और जैसे कि सेल्स वगैरह है ना वो सब, और जैसे कैप सेल है, नर्स सेल है, और एंजियोस्पर्म के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स, और ये जिम्नो के, और जैसे कि पाइनस है, साइकस है, तो इसके बीच में डिफरेंस क्या है, वैसे ही पढ़ते वक्त ध्यान से इन डेप्थ एनालिसिस करके उसके बाद इसको पढ़ना है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एनिमल किंगडम के बाद ये प्लांट किंगडम, इन दोनों का वेटेज बहुत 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 ज़्यादा है, तो ये दो आप इग्नोर नहीं कर सकते। अगर ये दोनों इग्नोर करके जाते हैं तो क्या होगा पता है, ये दोनों अकेले ही इतना वेटेज करते हैं कि आप इनको 20% या कभी-कभी 25% इतना वेटेज है पेपर में, आप सोच के देख लो। ठीक, आगे देखते हैं, फिर देख लेते हैं ह्यूमन फिजियोलॉजी। तो यहाँ ये इसको आप सिर्फ और सिर्फ एन सी ई आर टी से अगर कवर कर लेते हो वो भी ठीक है, काफ़ी एन सी ई आर टी। और इसमें कौन सा सिस्टम सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो उसको लिख दिया है nervous system, circulatory system, endocrine और रिप्रोडक्टिव। नर्वस से और रिप्रोडक्टिव से बहुत सारे क्वेश्चंस आए थे, फिर उसके बाद सर्कुलेटरी से आए थे, तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसको आप पढ़ के जाना। फिर कवर करना है इकोलॉजी को, ये सबसे ईजीएस्ट है और इंपॉर्टेंट भी। तो जैसे कि यहाँ पे सब वही देते हैं, फैक्चुअल मोस्टली देते हैं कि मैच द फॉलोइंग कर दो और या फिर इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है, ऐसे करके क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो जैसे कि इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ है तो इनकी वही लोकेशंस कहाँ कहाँ पे मिलेंगी, ये चीज़ें। इंपॉर्टेंट पार्क है और पॉपुलेशन इंटरेक्शन में जैसे कि अमेंसलिज्म है, कमेंसलिज्म है, तो वहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजिंग रहता है ना, plus zero minus zero plus plus, तो इसलिए इसको भी बहुत बार मैच द फॉलोइंग में करके देते हैं। और इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या आते हैं, ये चीज़ें। तो पॉपुलेशन इंटरेक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगा तो इसको भी इंक्लूड कर दिया। बायोडाइवर्सिटी, फिर बारी आती है सेल बायोलॉजी की, तो इसको भी रखते हैं, वो सारी चीज़ें रखते हैं जहाँ पे थोड़ा मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस बनाया जा सके, क्योंकि कुछ ही लोग होते हैं जो बहुत ज़्यादा मेमोराइज करने के लिए कैपेबल होते हैं, इसलिए मेमोरी बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं उनका बहुत ज़्यादा वेटेज रहता है इन सारे एग्जाम्स में, स्पेशली जब बात आती है MCQ ओरिएंटेड अगर एग्जाम है तो। तो सेल साइकिल है तो यहाँ पे जैसे कर देंगे कि वो जी वन है, जी नॉट फेज़ है, और वो जो बाकी सारे फेजेस होते हैं तो उनमें जैसे किसका आ, क्या डबल हो जाएगा, कैसे डबल होगा, तो कभी-कभी न्यूमेरिकल्स भी आ जाते हैं ना। और जो उसमें आ जाता है कि सेल साइकिल में ही जैसे स्टेजेस आते हैं तो उनको कहेंगे लेप्टोटीन, जाइगोटीन, इन सबको सीक्वेंस में अरेंज कर दो। और एग्जाम्पल्स भी आते हैं, तो ये जैसे प्रोफेज है, मेटाफेज है, एनाफेज है, टेलोफेज है, तो इनके जो इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से भी पूछे जाते हैं। वही वही पूछे जाते हैं जहाँ से लगता है उनको कि हाँ मैक्सिमम लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, भूल जाएंगे, वहीं से क्वेश्चंस उठाते हैं। फिर है बायोमोलिक्यूल्स, एन सी ई आर टी काफ़ी है और इंपॉर्टेंट है। एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट, जैसे कि चिक है, एम्फीऑक्सस है, फ्रॉग है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। Again very very factual questions आते हैं। इवोल्यूशन इन मैमल्स और प्लेसेंटा इन मैमल्स, ये दो अलग से मेंशन किया गया है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस देखने मिले थे। जेनेटिक्स की जब बात आती है तो यहाँ से आप कभी-कभी न्यूमेरिकल्स एक्सपेक्ट कर सकते हो, बहुत हार्ड नहीं देते पर देते हैं न्यूमेरिकल्स। या फिर जो एग्जाम्पल्स है, लॉ होते हैं वो और उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। इवोल्यूशन, तो कौन से साइंटिस्ट ने कौन सी थियरी दी थी, कौन सा गैस था, उसका रेशियो क्या था, ये सारी चीज़ें देते हैं। और पता नहीं क्यों इवोल्यूशन में ऑब्सेस्ड है एग्जामिनर डार्विन से, समझ में आता है, पर लैमार्क से बहुत ज़्यादा है। वो जिराफ वाला जो एग्जाम्पल है ना कि theory of continuous use disuse वाला, तो लैमार्क जो है ये टॉपिक बहुत बार आया था। बायोटिक, इसको आप चाहो लास्ट में कर सकते हो। इकोनॉमिक जूलॉजी और बॉटनी, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। फिर बायो स्टेटिस्टिक्स में यहाँ से न्यूमेरिकल्स आते हैं, कई बार बेसिक बायो स्टेटिस्टिक्स का पूछ लेते हैं जो कि आपने बीएससी में पढ़ा होगा। माइक्रोबायोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे बैक्टीरिया वायरस है, बैक्टीरिया में शेप्स वगैरह आ जाता है और उसी में जैसे जब बैक्टीरिया वायरस पढ़ रहे होते हैं तो ये लोफोट्राइकस एट्राइकस, तो ये ऐसे दे देंगे इधर और इधर बोलेंगे मैच कर दो, या इनमें से कौन सा इनकरेक्ट है या करेक्ट है, ऐसे करके क्वेश्चंस बहुत आते हैं। तो जैसे वायरसेस है तो यहाँ पे जैसे वो है विरॉइड्स है, हम्म, प्रियॉन्स है, ये सारे क्वेश्चंस बहुत बनाए जाते हैं। तो एनसीईआरटी तो पढ़ना ही होगा इन सब के लिए, प्लस जो बीएससी के लिए पढ़ा गया था, दोनों से मिला के क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। सॉइल साइंस, यहाँ से कभी-कभी दो क्वेश्चन, कभी-कभी ये तीन से चार भी हो जाता है सॉइल साइंस से। फिर एनिमल बिहेवियर, तो जैसे कि जो पिकॉक डांसिंग है वो क्या है, सेक्सुअल सिलेक्शन, तो एनिमल बिहेवियर से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, लेकिन कभी-कभी तीन क्वेश्चन देखा गया है, कहीं-कहीं पाँच भी देखा गया है, पर मिनिमम टू क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो, इसलिए इसको लास्ट में रखा है। तो रिपीट कर देते हैं, जैसे कि जब वायरस पढ़ रहे हो तो वहाँ पे टोबैको मोज़ैक वायरस, वो बैक्टीरियोफेज, विरॉइड्स, प्रियॉन्स और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वायरसेस के इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर जब बैक्टीरिया पढ़ रहे होते हैं तो बैक्टीरियल सेल का जो स्ट्रक्चर है, न्यूट्रिशन है, रिप्रोडक्शन है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, वहाँ से क्वेश्चंस बना जाते हैं। फंगी तो सबको पता है, लेकिन फंगी में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस कहाँ से आते हैं? आते हैं उसके जो न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस ऑफ फंगी, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। और जिनमें से फंगी में राइजोपस और Pythium, Albugo, Aspergillus, Agaricus, Puccinia, Ustilago और ऑल्टरनेरिया, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फंगी के तरीके से। फिर एल्गी में इनके जनरल कैरेक्टर्स क्या हैं और इनकी क्लासिफिकेशन क्या है और बाकी चीज़ें डेप्थ में जाएंगे। पर life cycle of Chlamydomonas, Volvox, Oedogonium, Vaucheria, Chara, Ectocarpus, Polysiphonia, Batrachospermum, BGA means blue green algae, तो जिसमें कि नॉस्टक और अनाबेना, ये बहुत बार पूछा जाता है। लाइकेन्स में इनके जो टाइप्स हैं और उनके जो एग्जाम्पल्स हैं वो ब्रायोफाइट्स में जैसे कि रिक्सिया है, मार्केंशिया है, एंथोसिरोस है, फ्यूनेरिया है, इनको डेप्थ में पूछते हैं। टेरिडोफाइट्स में आ जाए तो जैसे सब में वही रहेगा, जनरल कैरेक्टर्स, क्लासिफिकेशन, उनके कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स और उसके बाद उनके एग्जाम्पल्स, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। तो टेरिडोफाइट्स में जैसे स्टील है, तो टेरिडोफाइट्स में स्टील।
टेरिडोफाइट्स, पूरा का पूरा टेरिडोफाइट्स को अगर हम लें तो स्टील अपने आप में अकेले ही इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से कभी कभी तीन क्वेश्चन आते हैं पूरे टेरिडोफाइट्स में, और कभी कभी पाँच क्वेश्चन भी आ जाते हैं। स्टील इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो टेरिडोफाइट्स में जैसे कि life cycle of Lycopodium, Selaginella, Equisetum, Marsilea और होमोस्पोरी है, हेट्रोस्पोरी है, इनके एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जिम्नोस्पर्म में बताया था आपको साइकस, पाइनस, एफिड्रा। और फिर आ जाता है पैलियोबॉटनी, तो वही है फॉसिल्स के बारे में थोड़ा पढ़ के जाना है कि फॉसिल के टाइप्स क्या हैं, फॉसिलाइजेशन क्या है, और फैक्चुअल में ही आ जाता है जियोलॉजिकल टाइम स्केल, जिसका जो टेबल होता है ना, वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। और एंजियोस्पर्म में बेंथम हुकर सिस्टम है, इंपॉर्टेंट बोटानिकल गार्डन है, कुछ फैमिलीज़ भी हैं, तो प्लांट फैमिली तो पढ़ना ही होता है, सबको पता है, लेकिन जैसे प्लांट फैमिली पढ़ते वक्त उनके एग्जाम्पल्स क्या हैं, और जैसे प्लेसेंट प्लेसेंटेशन बेजल है, एक्साइल है, फ्री कौन सा प्लेसेंटेशन है, ये प्लेसेंटेशन ये भी पूछता है। और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देख ही लिया कि कैसे टिम्बर है, फाइबर है, ऑयल है, मेडिसिनल, बेवरेजेस, स्पाइसेस, तो बोल देते हैं कि जैसे आपको पता होगा हॉकी स्टिक है, क्रिकेट बैट है, तो पूछेंगे कि ये सब कहाँ से मिलता है, कौन सा, तो वो फैमिली पूछ लेते हैं कभी कभी, कभी कभी नाम पूछ लेते हैं। एम्ब्रियोलॉजी की बात करें तो उनमें सबको पता है एम्ब्रियोलॉजी, ठीक, तो उनमें जैसे एम्ब्रियो डेवलपमेंट पार्थेनोकार्पिक है, एपोमिक्सिस है, ये चीज़ें, पॉलीएम्ब्रियोनी, सेल तो देख ही लिया। जेनेटिक्स में क्रोमोसोम स्ट्रक्चर है, क्रोमोसोमल एबरेशंस है, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो लिंकेज है, वही जो हमने क्लास इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ के आया मोस्टली उसको तो कवर करना ही पड़ेगा, लेकिन साथ में जो आपने बीएससी पढ़ा है वो भी पूछ लेते हैं। बायोकेमिस्ट्री हो गया, उसमें वही है कि carbohydrate, protein, lipid, nucleic acid, enzymes, ये सारी चीज़ें। इन्वायरमेंटल बायो बॉटनी में आ जाता है, इकोसिस्टम है, सॉइल कंजर्वेशन है, और सक्सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, succession, succession, communities, biodiversity, in situ ex situ के एग्जाम्पल्स बहुत बार पूछता है। पहले भी आपको जो कुछ 84 के आसपास टॉपिक्स करके था, 84 या 5 करके वीडियो, उसमें बताया था कि जो ये है इन सीटू एक्स सीटू के एग्जाम्पल्स बहुत बार पूछता है, ठीक। प्लांट पैथोलॉजी में वही है कि जैसे ब्लैक रस्ट ऑफ वीट है, लूज स्मट ऑफ वीट है, तो ये सारी चीज़ें एक साइड दे देंगे, एक साइड कहेंगे कि मैच कर दो ये चीज़ें किसकी वजह से होता है। बायोटिक जेनेटिक इंजीनियरिंग, तो इसका इंपॉर्टेंस क्या है ह्यूमन वेलफेयर में, vectors, recombinant DNA technology, transgenic plants, tissue culture, bio fertiliser, NCERT पढ़ा होगा ठीक से तो क्वेश्चंस वहीं से लगभग लगभग आते हैं। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की बात करें तो gene concept, genetic code, nucleic acid और जीन एक्सप्रेशन रेगुलेशन, फिर मिसलिनियस कुछ क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो ये हमने देख लिया कि बॉटनी के बारे में।
फिर जब एनिमल किंगडम पढ़ रहे हो, जैसे सबसे पहले टैक्सोनॉमी आ जाता है तो उसमें क्लासिफिकेशन क्या है, क्लासिफिकेशन के बारे में टैक्सोनॉमी में कभी कभी दो क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक। तो बाइनोमियल सिस्टम क्लासिफिकेशन वन वो जो है ना बाइनोमियल, फिर थ्री सिस्टम और फोर भी पूछ लेते हैं उनके साइंटिस्ट क्या थे, जैसे है ना कि हैकल ने दिया था, किसने दिया था, फिर फाइव किंगडम सिस्टम सबको पता है विटाकर ने दिया था। एनिमल किंगडम में आता है, जैसे प्रोटोजोआ पढ़ रहे हैं तो हमें जो प्लाज्मोडियम है, पैरामीशियम है, प्रोटोजोआ है, ये सारी चीज़ें, उनके डिजीज़ क्या है, प्रोटोजोआ उनके डिजीज़, फिर वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। पोरीफेरा में बात करें तो दो इंपॉर्टेंट हैं, ल्यूकोसोलेनिया और साइकॉन। नाइडीरिया में हाइड्रा है, ऑरेलिया है, ओबीलिया है, पॉलीमॉर्फिज्म इन नाइडेरियंस है, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीस, फैसियोला टीनिया, एसहेलमिन्थीस, तो मतलब पूरा एनिमल किंगडम। आर्थ्रोपोड्स पढ़ रहे हो तो जैसे कॉकरोच है और मस्कीटो प्राण है और मस्का, और मतलब कि हाउस फ्लाई। मॉलस्का में यूनियो और पाइला इंपॉर्टेंट है। इकाइनोडर्मेटा में स्टार फिश बहुत इंपॉर्टेंट है। कॉर्डेटा पढ़ते वक्त हार्डमानिया है, एम्फियोक्सिस स्कोलियोडॉन है, और जो फ्रॉग होता है Rana tigrina, Uromastyx spiny tail lizard, Columbia means की पैरेट, रैबिट और पॉइजनस नॉन पॉइजनस स्नेक्स के बारे में। फिर इवोल्यूशन पढ़ते वक्त अभी आपको बताया कि कैसे लैमार्क के बारे में, Darwin, neo Darwinism, mutation, evolution through ages, और इनहेरिटेंस में देख लिया कि मेंडल को भूल नहीं सकते हैं। हम्म। सेल्स देख लिया कि prokaryotic cell, eukaryotic cell, mitosis, meiosis, ये सारी चीज़ें, वही जो स्पेशली एनसीईआरटी है वही। न्यूट्रिशन डाइजेशन तो पूरा मतलब वही डिटेल। फिर एंडोक्राइन सिस्टम में उनके मतलब ग्लैंड्स क्या हैं, उनके फंक्शंस क्या है, हार्मोन्स बहुत इंपॉर्टेंट है, हार्मोन से मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं। फिर इंसेक्ट के बारे में भी है और कुछ मिसलिनियस बोल सकते हैं, मतलब कभी-कभी एग्जाम में जानबूझ के कहीं कहीं पाँच से आठ और वो कभी-कभी टेन प्लस क्वेश्चंस ऐसे ही बनाते हैं जो आपको मल्टीपल बुक्स पढ़ने के बाद भी आप उस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाओगे या कंफ्यूज रहोगे। तो वो बस इसलिए होता है कि कोई, जैसे अभी नीट में हुआ था ना कि seven twenty out of seven twenty, तो ये ना हो जाए, हम्म, इसलिए। लेकिन हमें पूरे के पूरे क्वेश्चन से क्या मतलब है कि अगर दस से बारह क्वेश्चन बहुत टफ कर दे या दस से पंद्रह भी कर दे, तो हमारा ये फोकस रहना चाहिए कि अगर एक सौ पच्चीस क्वेश्चन हैं तो एटलीस्ट एटलीस्ट एक सौ पंद्रह हमारे गलत ना हो, ठीक। ये अगर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है तो बाकी वो चाहे जो करें उसे हमसे क्या मतलब है। तो जब पूरा यूनिट कंप्लीट कर लें उसके बाद क्या करना है, ये P Y Q previous year questions, और किसके, ये जैसे टू थाउजेंड ट्वेंटी वन है, फिर सिक्सटीन है, और ऐसे मतलब पीछे जाते जाएंगे ये, मतलब एटलीस्ट एटलीस्ट इतना समझो कि यूपी का कम से कम दस साल टेन प्लस ईयर्स टीजीटी हो या पीजीटी, दोनों का लगाना है। ऐसा नहीं कि अगर पीजीटी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो हम टीजीटी को इग्नोर कर देंगे, दोनों का लगाना है। और टेन ईयर्स नीट का paper, ten plus years P Y Q NEET. NEET का क्यों लगाना है? क्योंकि देखो जो एन सी आर टी से रिलेटेड क्वेश्चंस है ना, जैसे फिजियोलॉजी है, सेल है, वो कॉमन है, बायोटिक है, तो वो कुछ ऐसा नहीं होता कि एकदम अलग ही है। तो उसको देख के एक आइडिया लगता है कि जब एन सी आर टी से क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, क्योंकि देखा होगा आपने GIC का जो पेपर आया था वो थोड़ा सा मतलब एन सी आर टी ओरिएंटेड उसमें कुछ क्वेश्चंस डाले गए थे। तो ऐसा नहीं कर सकते कि पूरी तरह से एन सी आर टी को छोड़ दें, वहाँ वहाँ से भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनाए जाते हैं। तो इसलिए नीट का दस साल का पेपर प्लस टी जी टी का दस साल का पेपर प्लस PGT का दस साल का पेपर, टोटल जाने से पहले at least at least fifty plus PYQs, पचास पेपर के आसपास अगर सॉल्व करके जाएँ, हम्म, और प्लस दस मॉक टेस्ट खुद से ही या बना सकते हैं या कहीं किसी कोचिंग सेंटर से या कहीं से, मतलब ten mock test, ten plus mock test अगर इतना लगा के जाएँ सो डेफिनेटली आराम से हो जाएगा। ठीक। और किसी भी एग्ज़ाम के लिए क्या चाहिए होता है, वो है कंसिस्टेंसी, मतलब रेगुलर एटलीस्ट सिक्स आवर्स, छः प्लस घंटे रेगुलर। क्योंकि होता क्या है कि अगर हमने कुछ पढ़ा, अगले दिन नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, नहीं पढ़ा, तो एक पूरा जो साइकिल होता है ना, रिवीजन साइकिल, वो टूट जाता है। इसलिए पढ़ा फिर रिवाइज़ किया, फिर पढ़ा फिर रिवाइज़ किया, तो साइकिल तोड़ना नहीं है, ये चीज़ें कंटिन्यूसली चलनी चाहिए। तो वही है कि एक होगा PYQ लगाना है, एक सी से होता है कंसिस्टेंसी चाहिए, और एक आर से रिवीजन। ठीक। तो पीसीआर टेक्निक भी है, और ये पीसीआर अगर इतना कर लिया तो बड़े आराम से ये पेपर सॉल्व हो जाएगा और अच्छी खासी रैंक भी आ जाएगी। तो PYQ plus consistency plus revision, ठीक, और मिनिमम सिक्स प्लस आवर्स की स्टडी, ये मिनिमम है। पढ़ने वाले ट्वेल्व प्लस आवर्स भी पढ़ लेते हैं। और हाँ, पढ़ते वक्त जैसे पचास मिनट पढ़ा, पचास मिनट, पाँच मिनट का ब्रेक, क्योंकि अगर आपने ठीक ठाक थोड़ा सा साइकोलॉजी पढ़ा हो तो आपको पता होगा कि हमारा ब्रेन किस तरीके से फंक्शन करता है। हम्म, तो पोमोडोरो टेक्निक्स को बोलते हैं। पोमोडोरो टेक्निक में क्या होता है कि आप जैसे इफेक्टिव स्टडी अगर करना चाहते हो, एक होता है कि मैंने पढ़ाई करी चौदह घंटे ना, वो कुछ खास पढ़ाई नहीं होती है, ऐसा लगता है कि यहाँ कहीं खड़े होकर बोलेंगे कि मैंने चौदह घंटे पढ़ाई करी, पर एक्चुअल में ये इफेक्टिव तरीका नहीं होता है। हमारा ब्रेन मैक्सिमम पचास मिनट पचास मिनट तक इतना ही फोकस कर सकता है, फिर पाँच मिनट का ब्रेक ले लो, बाहर घूम लो और फिर वापस आओ, फिर पढ़ो पचास मिनट, फिर ब्रेक लो, ऐसे करके कुछ पोमोडोरो साइकिल चलेंगे और उसके बाद धीरे धीरे आदत पड़ जाएगी। तो मिनिमम सिक्स है, अपने हिसाब से आप टेन प्लस जितना कर सकते हो कर लो, लेकिन जो स्मॉल ब्रेक्स होते हैं उनको अवॉइड नहीं करना है। स्मॉल ब्रेक्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्मॉल ब्रेक्स और P C R, P Y Q, consistency, revision. ठीक। सो आई होप आपको कुछ मदद मिली होगी। ठीक, थैंक यू.